तमाम मेरे Gardening फ्रेंड्स को Veggies Home Kitchen Garden में बहुत बहुत खुश आमदीद। मेरे Gardening फ्रेंड्स, इस वक्त मेरे घर के सहन में आप हर तरह के हेल्थी बुशी Perennial Plants और Ornamental Plants हैं देख रहे हैं और तमाम ही की बहुत ही हेल्थी ग्रो जा रही है। और आज की मेरी वीडियो बेसिकली Gardening के हवाले से है कि Gardening है करना कोई आसान काम नहीं है। ये नहीं कि बाज़ार से प्लांट ले आए और घर में रख लिया, आपकी है जो Gardening है हो गई। नहीं जी, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो कि मेरे Gardening फ्रेंड्स हैं इस वक्त वीडियो भी देख रहे हैं, उनको भी मालूम है कि Gardening वाकई ही करना कोई आसान काम नहीं है। और असल चीज़ है जो Plants की है केयर करना है, सबसे बड़ी बात है। इस वक्त आपको मेरे घर के सहन में जो आप ना कि सिर्फ हेल्थी बुशी Plants नज़र आ रहे हैं, बल्कि बल्कि आप कहेंगे वाकई यार ये तो वाकई ना कि हेल्थी हेल्थी बुशी Plants हैं, बल्कि तो शाइनिंग शाइनिंग इन Plants में है, पता नहीं क्या लगा के Plants को चमकाते हैं। तो मेरे Gardening फ्रेंड्स, मेरे देखने वाले व्यूअर्स, ऐसी कोई बात नहीं है। असल चीज़ है Plants की केयर करना हर हवाले से, और केयर में कोई एक चीज़ शामिल नहीं होती है, बल्कि केयर में आपकी इसमें सनलाइट भी आ जाती है प्लांट की है। सनलाइट का मतलब है प्लांट को आपने कैसे मौसम के हवाले से कैसे एडजस्ट करना है। और हर Plants की है कुछ को कम सनलाइट की ज़रूरत होती है, कुछ Plants को, Ornamental Plants को, Perennial Plants को, कुछ को ज़्यादा सनलाइट की होती है, और कुछ Plants ऐसे होते हैं जिन्हें सनलाइट की ज़रूरत होती ही नहीं है, वो बेसिकली है इंडोर में भी एडजस्ट हो जाते हैं। उसके बाद आती है आपकी वाटर, कि किस तरह आप वाटर का देते हैं। कई प्लांट ऐसे होते हैं कि जिन्हें वाटर की ऐसा ज़रूरत नहीं होती है, बहुत कम, जस्ट आप यानी मिस्टिंग कर रहे हैं, शॉवर कर रहे हैं, जस्ट लाइक ये ड्राइसीनियास हैं, अगर आपने ज़्यादा पानी दे दिया तो इसमें प्लांट का है ख़राब होने का ख़तरा होता है। और कई Plants ऐसे होते हैं जिन्हें रेगुलर पानी की ज़रूरत होती है, और कुछ प्लांट ऐसे होते हैं कि जिन्हें वाकई ही सुबह शाम है पानी की ज़रूरत होते होती है, जिसमें ये कोलियस भी शामिल हैं।
तो Plants को हर हवाले से उसकी नेचर के मुताबिक है जज करना होता है, जिस तरह। और उसके बाद है ये तो वाटर हो गया, सनलाइट भी मैंने बता दी आपको। उसके बाद है फर्टिलाइज़र है, फर्टिलाइज़र भी आपको है, लेकिन फर्टिलाइज़र का बेसिकली Ornamental Perennial Plants में कब की जाती है, एक बहार के मौसम में, और आगे नेक्स्ट है कमिंग मानसून के मौसम में, बारिशों के सिलसिला शुरू होने से पहले देखा जाता है कि सॉइल मैटर में क्या है। अब सॉइल मैटर में फर्टिलाइज़र, सॉइल मैटर में चीज़ काउंट होती है, आपके साथ बीच में आपकी रीपॉटिंग भी आ जाती है। रीपॉटिंग का मतलब है कि कहीं कहीं रूट बॉन्डिंग तो नहीं हुई कि Plants को आपको रीपॉट करना पड़े या ट्रांसप्लांट करना पड़े, या प्लांट का जो साइज़ है जिसमें प्लांट लगाया पॉट में है वो आए कि उसमें इसकी सही हेल्थी बुशी ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो रही, तो उसको हवाले से भी, भी देखना जज करना होता है कि आए कि आपने जो Plants लगाए हैं आ, कि आए कि उनकी हेल्थी बुशी ग्रोथ में है, मेन फैक्टर है ये भी है फर्टिलाइज़र भी। फर्टिलाइज़र तो देनी देनी है, वो तो हो गया जो गोबर की खाद। उसके अलावा है लिक्विड की फर्टिलाइज़र भी आते हैं, मुख्तलिफ किस्म की लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देनी चाहिए। हर हवाले से पौधे को हर तरह के न्यूट्रिएंट्स है देनी चाहिए, जिसमें पोटेशियम है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, जिंक है, कॉपर है, मैग्नीशियम है, मैग्नीज है, एक पे बाउंड नहीं होता। और बेसिकली साथ साथ है जो मैंने कहा कि सब आसान काम नहीं है Gardening है, वो है ये इस वक्त आप ये सारे के सारे ये, ये देख रहे हैं जो कि मैंने एक ये जो Plants की है बाकायदा हर हवाले से केयर की जाती है। हर वीकेंड में हफ्ता इतवार में एक एक प्लांट के है बाकायदा तौर पे चेकआउट करता हूँ कि जिनके ख़ास तौर पे लीव्स हैं ब्राउन हो जाते हैं, ब्राउनिश हो जाते हैं, उनकी भी कटिंग की जाती है। जैसे ये देखें ये सिंगोनियम है, इधर है, ये कैना लिली पे है, इस पे देखें मुख्तलिफ किस्म का वायरस का अटैक था। हर पौधे को हर हवाले से केयर की जाती है, इसमें किसी किस्म की कोई वायरस का अटैक, कोई डिजीज़ का अटैक तो नहीं है। ये भी that is a part of the care आया, ऑफ द Gardening आया, ऑफ द Plants आया, ऑल Plants आया, ये भी देखा जाता है। जो ब्राउनिश हो गई हैं, पीछे काफ़ी टू मच हॉट वेदर रहा, जिस तरह ये एलिफेंटी आप देख रही हैं। अब, अब ये सब सारे के सारे वो चीज़ें हैं जो कि यहाँ आप कहेंगे यार पहले तो हमें ये चीज़ें नज़र, वहाँ वहाँ तो ये चीज़ें नज़र नहीं आई। ऑब्वियसली जी आपको तो वहाँ तो ये चीज़ें नज़र नहीं आएंगी, यहाँ तो आपको खिलखिलाते या, या मैं कह रहा हूँ कि आपको रंग बिरंगे हेल्थी बुशी या चमकते जो है जो Plants हैं वो सारे के सारे आपको मेरे सहन के में नज़र आएंगे जहाँ जहाँ मैंने एडजस्ट किए हुए हैं, और आप कहेंगे वाकई बड़ी हेल्थी बुशी ग्रोथ है। लेकिन असल चीज़ है कि ये जो चीज़ है, ये इन ये चीज़ भी है इसी में शामिल है, इन्हीं Plants से उतरी हुई हैं जो कि इसकी केयर में शामिल होते हैं, और इसकी बाकायदा है केयर की जाती है हर हवाले से प्लांट की है। तो सबसे मेन और सबसे जो टाइम है लगता है इन Plants की ख़ास तौर पे है देखभाल में है कि आप प्लांट को एक एक करके चेक करना, आया कि इसमें किसी किस्म की कोई डिजीज़ तो नहीं है, डिजीज़ में लीव्स को चेकआउट करना, फ्रंट से बैक से किसी किस्म का वायरस का अटैक तो नहीं है, है तो उसमें आपने इसको हर तरह से डिजीज़ से कवर अप करना है। जैसे देखें Plants को है बिल्कुल हेल्थी आपको ये Plants है वाकई बुशी नज़र आ रहा है, लेकिन ये सारे के सारे जो फैक्टर्स हैं ये गार्डनर ही जानता है, ये जो इसे Gardening करते हैं वो ही जानते हैं, वो उनको ही पता है कि वाकई ही कि Gardening करना कोई आसान काम नहीं है कि यानी पौधा बाज़ार से लिया, घर आके रख लिया, बस सुबह सुबह शाम पानी दे दिया और Gardening होगी, ये नहीं, ऐसा नहीं होता। हर चीज़ें होती हैं और एज ए गार्डनर के, के तौर पे हमारा ये काम भी है कि आपको हर तरह से अगर जिसको है, जिसको अगर Gardening का शौक़ है, अगर करना चाहता है तो वो भी चीज़ें हैं, इन चीज़ों का भी है, ख़ास तौर पे जो बताए जा रहा हूँ आपको मैं, इन चीज़ों का भी आप साथ साथ केयर करेंगे, ख्याल करेंगे तो आपके पौधे है ये जगमग इस तरह के ये शाइनिंग शाइनिंग है, हेल्थी बुशी है, जो ग्रोथ है जिस तरह ये नज़र आ रही हैं। अब इसमें मैं किसी किस्म का कोई चमकाता चमकाता नहीं, मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता कि मैं इसको करूं। ये तो खुद ही आ, जो Plants हैं आप इसको केयर करेंगे, ये Plants है खुद ही आपको, आपको इसके आउटपुट देंगे कि वाकई ही हमारी केयर हो रही है। वो Plants भी खुश होंगे कि यार वाकई हमारी केयर हो रही है, जिस तरह के आप प्लांट की हर हवाले से केयर करेंगे। तो मेरे गार्डन फ्रेंड्स, आज की बेसिकली फिर ये मेरी वीडियो थी आपको इस बताने के लिए कि जो Plants की है हेल्थी बुशी ग्रोथ में सिर्फ केयर में एक चीज़ें काउंट नहीं होती, बेतहाशा चीज़ें काउंट होती हैं जिसके हर हवाले से प्लांट की है केयर की जाती है। चाहे वो Plants है छोटे छोटे प्लास्टिक के पॉट में हों, चाहे आपने हैंगिंग बास्केट्स में लगाए हों, चाहे आपने हैंगिंग बॉटल्स में लगाए हों, और इवन चाहे आपके घर के क्यारी में, सहन में में पौधे लगे हों, जिस एक दख्तनुमा की फॉर्म में है, वहाँ भी प्लांट है। कुछ तो प्लांट है जैसे कि मेरे गावा ट्रीज हैं, अमरूद लगे हुए हैं, आजकल बड़े बड़े हैं, तो तो पीले पीले पत्ते होकर खुद ब्राउन होकर गिरते रहते हैं। कुछ तो मैं बाद में नीचे नीचे से तोड़ देता हूँ पत्तों को, लीव्स को, ताकि दूसरे प्लांट की हेल्थी बुशी नीचे से ग्रोथ हो, जैसे कि ये आपको नज़र आ रही। और इस ये सारे के सारे जो क्या है ये निकालना, ये आपके सामने ही नीचे है, सहन में ये चीज़ें पड़ी हुई हैं। इधर वीडियो बनाने का, दिखाने का पर्पस यही था ताकि आपको एक एक प्लांट की जो है, ये नहीं सिर्फ एक प्लांट पे है, एक एक प्लांट की केयर करना, यानी एक एक प्लांट की हर हवाले से जजमेंट करना, को चेकआउट करना, ये है पार्ट ऑफ द gardening है। That is the main care है टिप ऑफ द gardening, जो कि अपने अपने गार्डन फ्रेंड्स को मैं बताना चाहता था, जो कि मेरी वीडियोस देखते हैं, पसंद करते हैं, और ख़ास तौर पे मेरे जितने भी यहाँ Plants लगे हुए हैं Ornamental Perennial Plants को है, उनकी हेल्थी बुशी ग्रोथ के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म के सवाल पिक करते हैं और पसंद भी करते हैं। और thanks to all my friends subscribers I watch my videos, like my videos, और उम्मीद करेंगे कि मेरे देखने वालों को, चाहने वालों को आज की ये वीडियो जो हेल्थी बुशी, जो तमाम ही मेरे Ornamental Plants की केयर के हवाले से जो मैंने जिस केयर टिप्स के हवाले से आपको इन्फॉर्मेशन दी है, ये पसंद आएगी। By Asim Nawaz from Veggies Home Kitchen Garden.